Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ये देखिए गोल्डन कलर की latkan और golden dori, इसको हम dress ke sath kese attach करेंगे। तो वैसे तो फैब्रिक की डोरी भी बनाई जा सकती है, लेकिन अगर हमारा वर्क वाला है dress तो उसमें ये डोरी आजकल बहुत ट्रेंड में है। तो इसको कैसे attach करना है और latkan को इसके साथ कैसे attach करना है, आज की वीडियो में मैं आपको ये सारा प्रोसीजर बताऊंगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए दो पार्ट्स में मैंने कट कर दी है। ये एक मीटर डोरी मैंने ली थी और ये गोल्डन latkan है। तो इसको हम कैसे attach करेंगे, ये देखिए ये जो उन्होंने गोल्डन बारीक डोरी दी हुई है, कई तो इसमें ही बांध देते हैं, लेकिन ये सही तरीका नहीं है। सही तरीका है इसका, जहाँ से वो डोरी शुरू होती है वहाँ पे हमें अपनी दूसरी डोरी को attach करना है पहले सुई धागे की मदद से। ये देखिए ऐसे लगाने से बहुत मजबूती से और सफाई से लगती है latkan. तो ये देखिए सुई गोल्डन कलर का ही हमने धागा डालना है इसमें ताकि वो नज़र ना आए। तो इसको बिल्कुल ऐसे हम पक्का कर देंगे। ये देखिए तीन चार टांके लगा के यहाँ से हम पक्का करेंगे। और अब हम जो हमारी मोटी वाली डोरी है उसके साथ ही सुई का जो धागा है उसको भी उसके साथ ही उधर की साइड कर देंगे। और ये जो छोटी डोरी है हमारी latkan की, इसको हम सारे रोल रोल करके ये देखिए इस पे रैप कर देंगे, लपेट देंगे। इससे एक तो बहुत सफाई आती है latkan लगाने में और ये मजबूती से भी लगती है। अगर फैब्रिक की डोरी है तब भी यही प्रोसीजर है, इसकी वीडियो भी मैंने डाली हुई है। लेकिन आजकल ये डोरी जो है वो ट्रेंड में है। अगर गोल्डन वर्क है हमारी dress में तो golden dori मिलती है और अगर सिल्वर dress है तो सिल्वर भी मिलती है। और इसके लिए हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक की डोरी नहीं बनानी पड़ती। ये देखिए फ्रेंड्स एक्स्ट्रा हम कट कर देंगे। तो ये पूरी मैंने उसके ऊपर रैप कर दी है। और जो धागा, ये देखिए हम धागा दूसरी तरफ लेके आए थे बड़ी डोरी के साथ ही, अब उसके साथ यहाँ से हम इसको attach कर देंगे कि ये खुले ना, अच्छे से यहाँ से भी attach कर देंगे। धागा हमें गोल्डन ही यूज़ करना होगा क्योंकि गोल्डन धागा जो है ये नज़र नहीं आएगा। बहुत अच्छे से हमें पक्का कर देना है और यहाँ से इसको बंद कर देना है पक्का करके।
ये हमारी एक साइड की जो लटकन है वो डोरी के साथ attach हो चुकी है। कई तो वैसे ही बांध देते हैं गांठ लगा के, लेकिन वो सफाई से नहीं अच्छी अच्छी नहीं लगती है और मजबूती से नहीं लगती है, कभी भी गिर सकता है लटकन हमारा। तो ऐसे एक मजबूती से लगती है और सुंदर भी लगती है देखने में। तो ये दोनों मैंने सेम वही प्रोसीजर से दोनों attach कर दी हैं। तो अब हमें इसको dress के साथ कैसे attach करना है, ये मेरी जो dress है वो सिली हुई है। तो इसके जो कंधे की सिलाई है वहाँ पे थोड़ा सा, ये देखिए, थोड़ा सा आगे की तरफ करके इसको हम ऐसे रखेंगे बिल्कुल कंधे की सिलाई के ऊपर, और सुई धागे की मदद से इसको अच्छे से attach कर देंगे। ये पूरी हमें, ये देखिए, गले की जो हमारी टिकन है उसके ऊपर पूरी टांके लगा के इसको सेट कर देना है, पक्का कर देना है। ये देखिए, यहाँ तक हमें इसको अच्छे से पक्का करना है और टाँका ऐसे लगाना है कि वो टिकन के ऊपर रहे, गले की तरफ फ्रंट की साइड पे टाँका नहीं जाना चाहिए। तो फिर ये बहुत अच्छी सफाई से लगी हुई लगती है। मजबूती से इसको लगा देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी डोरी बिल्कुल सफाई से लग चुकी है। फ्रंट से बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा, नीचे सिर्फ टाँका आया है इसका। और ऐसे ही हम सेम दूसरी तरफ भी डोरी को attach कर देंगे जैसे मैंने उधर की की है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अब दोनों तरफ की जो डोरी है इसको अच्छे से पक्का करके लगाएंगे और दोनों तरफ की जो डोरी है ये मैंने attach कर दी है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी खूबसूरत लग रही है ये dress को और पार्टी वेयर सा ब्यूटीफुल सा लुक मिल गया है। तो होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपके लिए हेल्पफुल रही है तो फ्रेंड्स इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे अच्छे अच्छे आइडियाज़ मैं आपको देती रहूं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी ब्यूटीफुल लग रही है डोरी। हमारी dress और भी हैवी लुक dress को मिल गया है। बहुत ही खूबसूरत लटकन बाज़ार में मिलती हैं। तो फ्रेंड्स इसको ऐसे आप, आप खुद से attach करें। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको वीडियो, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और अच्छे से टॉपिक के साथ। Bye bye friends, take care.